बहुत सारे लोगों के हाथ कांपते हैं। अगर वो कोई काम करते हैं तो अचानक व्यक्ति का हाथ कांपने लगता है या वो कोई हल्की सी चीज़ को पकड़ते समय भी उनके हाथ कांपने लग जाते हैं। ऐसे में अधिकतर लोग इसे शरीर की कमजोरी समझकर इसे नज़रअंदाज कर देते हैं। अगर आपके हाथ भी काम करते समय या किसी चीज़ को पकड़ते समय इस तरह कांपते हैं तो इसे भूल कर भी नज़रअंदाज करने की गलती न करें। वो इसलिए क्योंकि इसकी वजह आपके शरीर में कमजोरी नहीं बल्कि कुछ और भी हो सकती है। ये है Gyan Ki Baatein यूट्यूब चैनल और आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ हाथ कांपने का कारण क्या होता है, हमारे शरीर में आखिर क्या समस्या है कि हमारा हाथ कांपता है। आइए इसके बारे में जानते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपके हाथ कांपते हैं तो ये डायबिटीज का एक लक्षण हो सकता है। जब किसी व्यक्ति के शरीर में शुगर की मात्रा बढ़ जाती है या कम होने लगती है तो शरीर में स्ट्रेस बढ़ता है, जिसके कारण किसी व्यक्ति का हाथ कांपने लगता है अगर वो किसी काम को करे। इसलिए अगर आपके भी हाथ कांपते हैं या हाथ कांपने लगते हैं किसी काम को करने वक्त, तो आप अपनी शुगर को नियंत्रित करने की कोशिश करें। इसके अलावा बहुत सारे लोगों को हाथ इसलिए कांपता है क्योंकि वह अपने जीवन में पौष्टिक आहार नहीं लेते हैं, पौष्टिक आहार नहीं खाते हैं, जिस कारण से ऐसे व्यक्ति को एनीमिया होने से भी हाथ कांपने लगता है। इसके अलावा हाथ कांपने के जो अन्य कारण हैं वो ये हैं कि यदि किसी व्यक्ति का ब्लड प्रेशर सामान्य न होना, यानी सामान्य से ज़्यादा होना या सामान्य से कम होना, या किसी का ब्लड प्रेशर अचानक बढ़ जाता है या कम हो जाता है, तो ऐसी स्थिति में भी व्यक्ति का हाथ कांपने लगता है। ब्लड प्रेशर का नियंत्रित न होना भी हाथ कांपने का एक कारण है। इसके अलावा हाथ कांपने का जो अन्य कारण है वो मैं आपको बता दूं कि कई बार शरीर में मौजूद कार्टिसोल हार्मोन के बढ़ने के कारण भी व्यक्ति का तनाव काफ़ी बढ़ जाता है और जब व्यक्ति दिमागी और शारीरिक रूप से बहुत ही ज़्यादा तनाव में रहता है तो उसके हाथों में और पैरों में कंपन होना लाजमी है और इस कारण से उस व्यक्ति का हाथ कांपने लगता है। अगर वो किसी काम को करना चाहे तो उसका हाथ कांपने लगता है या उसका पैर कांपने लगता है। दोस्तों, अगर आपका हाथ कभी-कभी कांपने की बजाय हर रोज कांपने लगे तो मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि आपको तुरंत किसी डॉक्टर के पास जाना चाहिए और डॉक्टर से इसके बारे में बातचीत करना चाहिए। हाथ कांपने के पीछे क्या कारण होते हैं इसके बारे में मैंने आपको बताया। अगर आप इसी तरह की स्वास्थ्य संबंधी जानकारियाँ जानना चाहते हैं तो Gyan Ki Baatein यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि ये है ज्ञान बढ़ती जानकारियों का सबसे अच्छा स्रोत।